Hi guys, my name is Patel Pinky और आप सभी का स्वागत है way2tech knowledge में। गाइस आज हम देखने वाले हैं H T M L figure के बारे में कि H T M L का फिगर क्या होता है। ये basically H T M L में नहीं था, ये H T M L five में इसका बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो रहा है, ठीक है। इसे H T M L five में इम्प्लीमेंट किया गया है, पहले ये नहीं था क्योंकि ये यूज़ होता है। अब पहले जब हम H T M L कर रहे थे बहुत ही पहले के, तब कोई भी इमेज ले थे उसके नीचे जो कैप्शन लिखते थे तो उसके लिए कोई मैकेनिज्म नहीं था। बट अब H T M L five ने ला दिया है बहुत सारे टैग्स, ठीक है, तो उससे आपका एस ई ओ भी हो जाता है। ओके, ये बहुत ही यूजफुल है। फिगर जो एलिमेंट है उसे कैप्शन को ज्वाइन करने के लिए फिगर कैप्शन टैग का उपयोग किया जाता है। मतलब फिगर तो आपने लिया, फिगर एलिमेंट का तो यूज किया, बट उसके अंदर आपको ज्वाइन करना है। मतलब आपने इमेज तो ले लिया, उसके नीचे उसका कैप्शन देना है, तो आप फिगर कैप्शन का यूज करके उसको कैप्शन भी दे सकते हो, ठीक है। आप H T M L five में फिगर एलिमेंट के लिए एक कैप्शन को शामिल करने के लिए आ, कोई भी कोड लिखते थे, कोई भी सी एस एस का यूज करते थे, ठीक है, कोई भी एलिमेंट ले लेते थे आप। बट जो H T M L five आया है उसकी एडवांटेज बहुत है क्योंकि उसने फिगर टैग लाया, फिगर टैग के अंदर figure caption fig caption tag भी ला दिया है कि आप कैप्शन उसी के अंदर लिख सकते हो। फिर वो साइट टैग था, हमने देखा था, ठीक है। तो इन सब कोड का यूज करके हम अपने जो भी वेबसाइट है उसको रीडेबिलिटी बना देते हैं, ठीक है। कोई भी एंगेजमेंट हो जाता है, अपना कोई भी वेबसाइट होता है ना तो वो अच्छी तरह से दिखता है और साथ ही साथ उसका एस ई ओ में भी बहुत ही उपयोग होता है। फिगर एलिमेंट के साथ फिगर कैप्शन टैग का भी उपयोग किया जाता है। इस टैग के द्वारा डायग्राम, कोड और कोई भी एग्जाम्पल आदि का टाइटल दिया जाता है, ठीक है। इससे इससे क्या होता है, वो रीडेबिलिटी बढ़ जाती है कोई भी अगर आपका वेबसाइट दिखे तो। और H T M L five से पहले इमेज इमेज हो या फिर कुछ भी हो, मतलब एक पोएम लिख दिया तो उसको उसके टाइटल देने के लिए कोई भी मैकेनिज्म नहीं था। बट अब ये H T M L five ने ला दिया है फिगर एंड फिगर कैप्शन का यूज। फिगर टैग का उपयोग है ना, वो सर्च इंजन के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। मतलब सर्च इंजन क्या है, गूगल है, यूट्यूब है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे सर्च इंजन है जिस पे आप सर्च करके कोई भी डेटा फाइंड कर सकते हो, क्योंकि इससे वेब पेज रीड करने में सहायता मिलती है, इसलिए इसको एस ई ओ से भी एस ई ओ के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है, ठीक है। तो ये है H T M L figures के बारे में। तो चलिए हम देखते हैं कुछ टॉपिक्स के बारे में। An H T M L figure is a self-contained content and it is typically referred as a single unit. ये खुद का यूनिट है, वो आत्मनिर्भर है, ठीक है, आत्मनिर्भर है, वो खुद से ही सब करता है फिगर एलिमेंट जो है। ठीक है, the figure element represent and an H T M L figure, वो H T M L figure को रिप्रेजेंट करता है। It can be a diagram, illustration, image and code snippet etcetera. ठीक है, तो आपको कुछ भी ले लीजिए, डायग्राम लीजिए, तो आप फिगर के अंदर यूज करोगे तो वो परफेक्ट ही देगा। ठीक है, it can have a caption that can be defined by the fig caption element. और आपने कुछ भी दे दिया, आपको आपने पोएम लिख दिया या फिर कोई भी पैराग्राफ लिख दिया, स्टोरी लिख दिया, ब्लॉग लिख दिया, उसके बाद अगर आपको कोई भी कैप्शन की जरूरत पड़ती है तो वो फिगर खुद ही प्रोवाइड करता है कि फिग कैप्शन है, इसके अंदर कैप्शन लिखिए, तो वो ऑटोमेटिक ही एडजस्ट कर लेगा। It should be inside the figure element. ये फिगर एलिमेंट के अंदर ही यूज होता है फिग एलिमेंट, तो ही प्रॉपर वर्क करेगा, अदरवाइज वो कहीं भी अपना साइज ले लेगा, जहां उसको मन करे वहां वो ले लेगा। ठीक है, तो फिगर एलिमेंट के अंदर ही फिग कैप्शन का भी यूज करना है। तो ये छोटा सा मैंने एग्जाम्पल लिया है, प्रैक्टिकल जब करेंगे तो हम उसमें इससे भी ज्यादा एग्जाम्पल यूज करेंगे। मतलब हमें कोई पोएम लिखना है या फिर लाइन लिखनी है, पैराग्राफ लिखनी है, उसके नीचे हम फिग कैप्शन का यूज करेंगे कि ये कैसा आ रहा है। अगर हमें ब्लॉग लिखना है तो भी हम लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली मैंने फिगर एलिमेंट लिया है, फिगर एलिमेंट के अंदर इमेज का यूज किया है। ठीक है, तो जब मैं इमेज यूज करूंगी तो वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा और अच्छी तरह से ये शो होगा हमें। जो भी इंटरफेस हमें ब्राउजर पे मिलेगा वो आप देखना जब मैं रन करूंगी मेरे प्रोग्राम को तब। ठीक है, तो ये एक सिंपल सा लिया है। उसके बाद मैंने एक दूसरा भी लिया है, सेम ही इमेज लिया है बट उसके अंदर एक कैप्शन कैप्शन एलिमेंट का यूज किया है, फिग कैप्शन का। उसके अंदर ही मैंने जो भी कैप्शन देने हैं वो मैंने दे दिया है। ठीक है, तो हम जब प्रैक्टिकल करेंगे तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह से इसका पता चलेगा और हम और भी एलिमेंट यूज़ करेंगे इसमें, और थोड़ा थोड़ा C S S, inline C S S का भी इसमें यूज़ करेंगे ताकि हमको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह से यूज़ सॉरी ताकि हमको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आ सके। ठीक है, तो हम जब ये प्रैक्टिकल करेंगे, अपने टेक्स्ट एडिटर पे जाएंगे तो क्या क्या करने वाले हैं तो मैं बता दूं। एक तो हम ये इमेज का देखेंगे, उसके बाद हम एक पैराग्राफ लेंगे, पैराग्राफ के नीचे हम एक फिग कैप्शन देंगे, साइट का भी यूज कर लेंगे इसमें। ठीक है, और हम एक उसको ही एक एक लाइन में डिवाइस करें, मतलब वो एक सेंटेंस भी बनाएंगे, उसको भी हम बी are tag से यूज करेंगे। बी are tag का यूज करके उसके बाद हम उसको कैप्शन भी देंगे। ठीक है गाइस, तो चलिए चलते हैं अपने टेक्स्ट एडिटर पे और इस एग्जांपल को अच्छी तरह से समझते हैं, फिगर के बारे में अच्छी तरह से समझते हैं और फिग कैप्शन के बारे में समझते हैं। ठीक है, तो चलिए हम आगे अपने टेक्स्ट एडिटर पे, और मैंने वही कोड यहाँ पे लिखा है जो अभी मैंने आपको थियरी में बताया था। तो बेसिकली हमें इसको रन करना है और इसका इंटरफेस देखना है कि हमें इसका इंटरफेस के साथ दिख रहा है, ठीक है। तो इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट करके हम देखेंगे कि हमने जो कोड लिखा है वो कैसा है। ये देखिए, ये ऑटोमेटिक ही एडजस्ट कर रहा है, ऑटोमेटिक ही ये फिगर आउट कर रहा है हमें, ठीक है। इसमें हमें कोई एक्स्ट्रा सी एस एस का हमने यूज नहीं किया है, ठीक है। और ये फिगर कोई भी इमेज लेने के बाद हमने जो फिगर कैप्शन का यूज किया है तो उसमें हमने जो भी फिगर कैप्शन का यूज किया है तो उससे हमें फिगर आउट यहाँ पे जो भी लिखना है कैप्शन वो हम लिख सकते हैं। ये देखिए, इसको मैं फिगर कैप्शन इसके बाहर लिखूंगी तो क्या होगा वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है। ये देखिए कहीं भी आ जा रहा है, कहीं भी, ये पता नहीं कौन सा एलिमेंट है, ना तो इसका कंटेनर फिक्स है ना तो कुछ, ठीक है। तो इसलिए जब हम फिगर कैप्शन के अंदर यूज कर रहे हैं, फिगर एलिमेंट के अंदर यूज करें तो ये प्रॉपर शो हो रहा है, ठीक है। तो हम एक देख लेते हैं, मैंने आपको बोला था कि मैं एक यहाँ पे पैराग्राफ भी आपको लिख के बताऊंगी, ठीक है। ये रहा लोरियम वाला ले लिया हमने पैराग्राफ, ओके। अब देखते हैं ये क्या हो रहा है यहाँ पे। ये पैराग्राफ आ गया। अब हमें यहाँ पे कैप्शन की जरूरत पड़ेगी, तो क्या करेंगे हम अब, ये रहा, अच्छा चलिए इधर नहीं लेते हैं हम, इसको एक बार बाहर यूज करके देखते हैं, ठीक है। तो मैंने कुछ भी लिख दिया, the road not taken. अच्छा, हम यहाँ पे साइट का भी यूज कर सकते हैं, साइट, मैं उसके अंदर ये वाला पैराग्राफ लिख देती हूँ, साइट। मैंने आपको बोला था कि मैं साइट का भी यूज आपको इसमें करके बताऊंगी, ठीक है। ये देखिए, ये इसने कोई भी कंटेनर यूज किया, ये एकदम बाहर आ रहा है क्योंकि हमने इसको फिगर के बाहर लिखा है इसलिए, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया ना कि फिगर के बाहर अगर आप लिख रहे हो तो क्या होगा, कहीं भी वो ले लेगा विदाउट एडजस्ट किए बिना। ये देखिए यहाँ पे आ रहा है, तो इसलिए हम इसको बाहर भी यूज कर सकते हैं ताकि वो ज़्यादा अच्छी तरह से हमें देखिए और कुछ अलग भी लगे। तो कैप्शन ऐसा ही होता है कि थोड़ा अलग निकल के ही होता है, या फिर राइट साइड में होगा या फिर लेफ्ट साइड में होगा। तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। और अगर अगर हमें बी are tag का यूज करना है तो भी हम कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, अगर हमें पोएम लिखना है, कोई भी सेंटेंस लिखना है तो भी हम इस तरीके से इसमें लिख सकते हैं। ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जा रहा है। यहाँ से ये एक ही लाइन में आ रहा है क्योंकि हमने फिगर का यूज़ किया और फिगर ने विड्थ सेम ही ली है, इसलिए ऐसा इंटरफेस आ रहा है। ठीक है, मैंने ये जो फिगर कैप्शन का यूज़ किया है वो मैंने फिगर के बाहर यूज़ किया है, इसलिए इस साइड जा रहा है। मैं फिगर के फिगर के अंदर यूज़ करूँगी तो वो भी इसके जैसा ही उसके साथ ही आ जाएगा। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से हम फिगर का यूज़ करके अपने जो वेबसाइट है उससे अच्छा बना सकते हैं। ठीक है गाइस, तो ये था H T M L figure जिसे हम वेबसाइट में बहुत ही अट्रैक्टिव बना सकते हैं और कोई भी डिवाइस में एडजस्ट हो जाए ऐसा बना सकते हैं। ठीक है गाइस, तो मिलता है नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thanks for watching guys.